प्रशान किशोर ने बताया कि किस राज्य में कौन आगे चल रहा है प्रशान किशोर बीजेपी कॉंगरेस टीमसी समय तमाम दलों को चुनावों में मदद कर चुके है टाइमस्नाव को दी एक इंटर्वी में प्रशान किशोर से सवानी किया गया जिकिस राज्य में किस दल को बढ़ात है सवाल कजाब देते हुए पीके ने कहा रायस्थान में बीजेपी थोड़ा से आगे है लेकिन कॉंगरेस ने पिछले कुछ महीनों में जमीन पर वापसी की है लेकिन अब भी बीजेपी थोड़ा आगे है मदबरेस चुनावत प्रशान ने कहा MP में काफी कड़ी लड़ाई है लेकिन मैं मार्जिन से बीजेपी को थोड़ा एडवांटेज दूँगा और 36 गड़ में भी कड़ी फाइट है कई लोग मान रहे हैं कि कॉंगरेस के लिए काफी आसान है लेकिन लग रहा है कि कॉंगरेस अभी आगे है पर कड़ी फाइट है इसके लावा तिलेंगाना के बार्यान प्रशान की सोर ने दो टुक कहा वहाँ बियारेस जीत जाएगी बताते राइस्तान में पिछले कई दश्कों से हर पाँच साल में सत्ता परिवर्तन होता रहा है पिछले पाँच साल से कॉंगरेस की गहलो सरकार सत्ता में है हाल के महीनों में सरकार ने कई योजनाय लाउंच करके बापसी की उमीद कर रही है पूरी ताकत से सरकार बनाने के लिए काम कर रही है। पिछली दिनों बीजीपे ने राजस्तान में केंद्री गृणिमंद्री अमिच्छा के नेतरित्व में और इवरतन यात्रा के दूसरे चरंगाराज भी किया। इस यात्रा से पार्टी को काफी उमीदे है। मदर प्रुदेश की बात करें तो साल 2003 से बीजीपी की सरकार है। हाला कि साल 2018 में कॉंग्रेस ने सरकार बनाई। लेकिन जूती रादिते सिंध्य के कई विधाईकों के साथ बीजीपी में चले जाने के चलते कमलनाथ सरकार लगबग देड़ साल ही चल सकी। इसके बात फिर से बीजीपी की सरकार बनी। प्रुदेश में कमलनाथ के नेतरित्व में कॉंग्रेस एक बार फिर वापसी की कोशिश में लगी है जबकि बीजीपी फिर से जीत का दावा कर रही है। इसके लावा चतिसगड़ में अभी कॉंग्रेस सत्ता में है और बोबेज बगेल मुख्य बंतरी है। पिशले बिजान सबाचनाव में कॉंग्रेस ने राज्यू में बड़ी जीत हासिल की थी।